हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका TUTORIAL LADDER में। तो आज के क्लास में हम लोग देखेंगे छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग के संबंध में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ के जो बस्तर संभाग है उसमें 7 जिले सम्मिलित है। ठीक है, कितने जब जिले सम्मिलित होंगे? 7 जिले टोटल। छत्तीसगढ़ के जो बस्तर संभाग है उसमें 7 जिले सम्मिलित होंगे। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग देखें अगर 7 जिलों के संबंध में, तो इसको नक्शा को हम लोग ऐसे बना सकते हैं। यह मान लो आपका छत्तीसगढ़ का है नक्शा ये, तो इसमें प्रारंभ में आपका कहा जाए 1948 में बस्तर संभाग बना। ठीक है, तो 1948 में बस्तर संभाग बना, बाद में 1998 में ये बस्तर से कट करके आपका बन गया कांकेर। ठीक है, और इधर बस्तर से कट के बन गया आपका दंतेवाड़ा। ठीक है, तो ये वाला आपका कांकेर और ये वाला हिस्सा बन गया आपका दंतेवाड़ा और ये वाला हिस्सा आपका बन गया बस्तर। ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है कि 2007 में यहाँ बस्तर से कट के बन जाता है नारायणपुर। ये वाला भाग क्या बन जाता है? नारायणपुर। और दंतेवाड़ा से कट करके आपका बन जाता है बीजापुर। ठीक है, नारायणपुर और बीजापुर 2007 में। उसके बाद 2012 में ये बस्तर से जो है, ठीक है, बस्तर से आपका कट के कौन बन जाता है, इधर अगर हम लोग देखें तो बस्तर से कट के बन जाता है आपका कोंडागांव। ये वाला क्या हो गया? कोंडागांव। और दंतेवाड़ा से कट करके आपका बन जाता है यहाँ पे सुकमा। ठीक है, तो इस तरीके से टोटल जिलों की संख्या कितनी हो जाती है? 7। 1 2 3 4 5 6 और 7। ये ऊपर वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है, ये ऊपर वाला भाग क्या हो गया? कांकेर। ठीक है, ये आपका हो गया कोंडागांव, ये वाला हो गया बस्तर, ये वाला पार्ट हो गया नारायणपुर, ये वाला पार्ट हो गया बीजापुर, ये वाला हो गया आपका दंतेवाड़ा और ये वाला हो गया आपका सुकमा। ठीक है, तो इसमें हम लोग देखेंगे सबसे पहले ये वाला जो भाग नीचे दिख रहा है सुकमा है, ठीक है। सुकमा से एक सड़क जाती है, सुकमा से ये चली जाती है बस्तर, बस्तर से कोंडागांव, कोंडागांव से कांकेर, NH 30, ठीक है, एक सड़क जाती है NH 30। ये जो NH 30 जो है आगे चलकर कवर्धा के चिल्फी घाटी तक जाती है, ठीक है, ये वाली सड़क। उसी तरीके से यहाँ से SH, ठीक है, स्टेट हाईवे, ये कोंडागांव से निकल करके जाती है आपका दंतेवाड़ा, दंतेवाड़ा से बीजापुर, बीजापुर से नारायणपुर, नारायणपुर से कांकेर, कांकेर होते हुए फिर इधर आगे बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये एक नेशनल हाईवे है, नेशनल हाईवे की लंबाई सबसे ज़्यादा है, और ये दूसरा है आपका स्टेट हाईवे, ठीक है। एक सड़क आपके यहाँ से जाएगी, ठीक है, भोपालपट्टनम, बीजापुर, भैरमगढ़, गीदम, जगदलपुर, ऐसे होते हुए निकल जाएगी। ये जो आपका सड़क है NH national highway 63, ठीक है। एक नेशनल हाईवे जो आपको कोंडागांव से लेकर के कहाँ तक जाएगी, नारायणपुर तक यहाँ पर, ठीक है। तो नेशनल हाईवे NH 130D ये आपका कोंडागांव से होकर के कहाँ तक के जाएगी, नारायणपुर तक जाएगी, ठीक है। अब चलो इसमें हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले NH 30, इधर ऊपर में धमतरी है, धमतरी से नीचे आएंगे तो ये वाला पूरा पोर्शन आपका क्या है, कांकेर, ठीक है। तो NH 30 में कांकेर में तीन शहर आपको मिलेगा। सबसे पहला है चारामा, दूसरा है कांकेर, तीसरा है पंचवटी, ठीक है। तो चारामा जो है आपका इंडस्ट्रियल एरिया है। चारामा क्या है, इंडस्ट्रियल एरिया, औद्योगिक विकास केंद्र, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, चारामा इंडस्ट्रियल एरिया। कांकेर, कांकेर की बात करें तो कांकेर आपका क्या है, जिला मुख्यालय है, ठीक है। कांकेर का जिला मुख्यालय क्या हो जाएगा, कांकेर। बात करें यहाँ पंचवटी की, ठीक है। पंचवटी जो है रामायणकालीन स्थल है, ठीक है। भगवान राम को जब वनवास हुआ था तो इस जगह में आए थे पंचवटी में। आगे आएंगे तो केशकाल, ठीक है। तो केशकाल बस्तर का प्रवेश द्वार कहलाता है, ठीक है। उसके अलावा आपका अगला आ जाएगा जो F लिखा है वो क्या है, फारस गांव। फारस गांव को याद रखना है आपको, ये कोंडा गांव जिला है जो उसमें स्थित है फारस गांव। अगला आ जाएगा कोंडा गांव। कोंडा गांव जो है डोगरा आर्ट के लिए प्रसिद्ध है, कला के लिए, ये जो है आपका कोंडा गांव प्रसिद्ध है, ठीक है।
कोंडागांव से आगे आएंगे तो आपका बस्तर मिलेगा, ठीक है। तो बस्तर तो पूरा जिला है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर बस्तर करके एक ठो क्या है, छोटा सा शहर है। बस्तर से आगे आएंगे तो आपको मिलेगा जगदलपुर। जगदलपुर जो है वो बस्तर जिला का जिला मुख्यालय है, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। जगदलपुर जो होगा वो क्या होगा, जो बस्तर जिला है, ये वाला भाग आपका दिख रहा है बस्तर जिला, तो बस्तर जिला का जो जिला मुख्यालय होगा वो क्या होगा, जगदलपुर, ठीक है। जगदलपुर से नीचे आएंगे तो क्या मिलेगा आपको, दंतेवाड़ा, सॉरी, जब जगदलपुर से हम लोग नीचे आएंगे, ठीक है, तो क्या मिलेगा आपको, दरभा। जगदलपुर से नीचे आएंगे तो क्या मिलेगा, दरभा, ठीक है। तो यहाँ पे दरभा आपको कौन सा स्थान मिल गया, दरभा। दरभा एक घाटी है। उसके नीचे आएंगे तो क्या मिलेगा, झीरम घाटी। झीरम घाटी यहाँ पे जहाँ पे नक्सली हमला हुआ था, जिसमें कांग्रेस के कुछ नेता मारे गए थे 2013 में, आपका महेंद्र कर्मा और बाकी कुछ नेता इसमें क्या थे, शामिल थे। तो ये झीरम घाटी, झीरम घाटी क्या हुआ था, नक्सलवादी हमला यहाँ पे हुआ था। आगे आ जाएंगे सुकमा, ठीक है, तो सुकमा जिला का क्या है, जिला मुख्यालय है सुकमा। सुकमा से नीचे आएंगे तो आपको मिल जाएगा कोंटा, ठीक है। कोंटा जो होगा छत्तीसगढ़ का दक्षिणतम बिंदु होगा, ठीक है। तो ये NH 30 में ये इतना स्थान आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। एक बार फिर देखते हैं, यहाँ पे अगर कांकेर में देखेंगे तो कांकेर में 3 स्थान याद रखना है NH 30 में, चारामा, कांकेर और पंचवटी, ठीक है। उसके बाद कोंडागांव में आएंगे, कोंडागांव में 3 स्थान याद रखना है, केशकाल, फारस गांव और कोंडागांव। बस्तर में आएंगे, बस्तर में 3 स्थान याद रखना है, बस्तर, जगदलपुर और दरभा, ठीक है। फिर उसके बाद आएंगे सुकमा, तो सुकमा में भी 3 स्थान याद रखना है, झीरम घाटी, सुकमा और कोंटा, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं स्टेट हाईवे 5, SH5 में देखते हैं। ऊपर से आएंगे तो कांकेर का प्रमुख स्थान याद रखना है भानु प्रतापपुर और अंतागढ़, ठीक है। भानु प्रतापपुर, अंतागढ़ जो इसका क्या होगा, प्रमुख स्थान होगा कांकेर का। उसके नीचे आएंगे रावघाट, तो रावघाट जो होगा आपका लौह अयस्क के लिए क्या है, फेमस है। रावघाट किसके लिए फेमस है, लौह अयस्क। उसके नीचे आएंगे तो रावघाट शहर मिलेगा, ठीक है। ये आपका रावघाट माइंस है और ये रावघाट क्या है, शहर है। उसके नीचे आएंगे तो अपने को क्या मिलेगा, नारायणपुर, ठीक है, जो नारायणपुर जिला का क्या होगा, जिला मुख्यालय होगा। उसके नीचे आएंगे छोटा डोंगर मिलेगा, ये छोटा डोंगर भी याद रखना है, नारायणपुर का प्रमुख शहर है। उसके बाद अपन लोग यहाँ से बीजापुर होते हुए घुस जाएंगे किसमें, दंतेवाड़ा जिला। यह आपका दंतेवाड़ा जिला है। दंतेवाड़ा जिला में जैसे ही घुसेंगे तो अपने को मिलेगा बारसूर।
ठीक है, तो बारसूर में है आपका मामा भाचा मंदिर। ठीक है, तो इसको ध्यान रखना है, बारसूर में क्या है? मामा भाचा मंदिर। उसके बाद आ जाएंगे गीदम। तो गीदम जो है यहां से नक्सलवाद का शुरुआत हुआ था। ठीक है, गीदम जो क्षेत्र होगा तो गीदम से क्या हुआ था? नक्सलवाद का शुरुआत हुआ था। ठीक, उसके बाद आगे आएंगे, आगे अपने को मिलेगा दंतेवाड़ा। ठीक है, तो दंतेवाड़ा क्या है? डंकनी संकनी नदी पर दंतेश्वरी देवी की मंदिर है। ठीक है, डंकनी संकनी नदी के जो संगम है वहीं पास क्या है? दंतेश्वरी देवी की मंदिर है, दंतेवाड़ा। उसके बाद बैलाडीला लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, विश्व का प्रसिद्धतम लौह अयस्क यहाँ पर प्राप्त होता है। ठीक है, अगला आएंगे चीतलनार। ठीक है, तो ये चीतल के लिए प्रसिद्ध है। चीतलनार जो है किसके लिए? चीतल के लिए। तो हो गया SH5। SH5 में इतना शहर आपको याद रखना है। एक चीज आपको और देखना है, NH 130D। NH 130D जो है आपको नारायणपुर को किससे जोड़ता है? कोंडागांव से जोड़ता है। NH 130 किसको जोड़ेगा? नारायणपुर को किससे जोड़ेगा? कोंडागांव से। तो नारायणपुर को कोंडागांव से जोड़ेगा, है ना। तो कोंडागांव तो बता ही दिए हैं, डोगरा आर्ट के लिए प्रसिद्ध है, और नारायणपुर जो है वो क्या है? जिला मुख्यालय है। इसके बीच में पड़ता है गढ़ घनौरा। ठीक है, क्या पड़ेगा? गढ़ घनौरा, जो कि कोंडागांव में पड़ेगा। ये गढ़ घनौरा जो है शिल्प कला के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? शिल्प कला। ठीक है, शिल्प के बहुत सारे कला यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, तो गढ़ घनौरा किसके लिए प्रसिद्ध होगा? शिल्प कला। ठीक है, आर्ट के लिए यह क्या होगा? प्रसिद्ध होगा। ठीक, चलो इसमें हम लोग जो ये है आपका पार्ट है, इसमें देख लेंगे किनारे वाले भाग में, है ना, छत्तीसगढ़ के जो इधर किनारे वाले भाग में, यहाँ पे अपन लोग देखेंगे परलकोट। ठीक है, तो गेंद सिंह का जो विद्रोह हुआ था परलकोट। ठीक है, उसके नीचे है पखांजूर। पखांजूर में बांग्लादेशी शरणार्थियों को क्या किया गया है? बसाया गया है। ठीक है, परलकोट में गेंद सिंह का विद्रोह, पखांजूर में जो है आपका बांग्लादेशी शरणार्थियों को क्या किया गया है? बसाया गया। ठीक, तो उसके आगे इधर अपन लोग आते हैं, ये क्या है? ओरछा। ओरछा जो है एक तहसील है। ओरछा क्या है? तहसील है। ठीक, अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे इस वाले भाग में, ये वाला भाग देखते हैं। ठीक है, ये वाले भाग में हम लोग देखेंगे तो इसको कहते हैं बीजापुर। ठीक है, तो बीजापुर में दो अभ्यारण्य मिलेगा और एक नेशनल पार्क मिलेगा। ठीक है, बीजापुर में क्या मिलेगा? दो अभ्यारण्य मिलेगा और एक नेशनल पार्क मिलेगा। तो नेशनल पार्क में आपको मिलेगा इंद्रावती नेशनल पार्क। ठीक है, नेशनल पार्क आपका कौन सा है? इंद्रावती नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, अब अभ्यारण्य में आपको मिलेगा भैरमगढ़, यहाँ पे एक स्थान है, तो इसी के नाम पर भैरमगढ़ अभ्यारण्य बनाया गया है। उसके अलावा यहाँ पे नीचे में जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा पामेड़ अभ्यारण्य, ठीक है। तो दो अभ्यारण्य मिलेगा, भैरमगढ़ और पामेड़ अभ्यारण्य। और इंद्रावती क्या मिलेगा, राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। अब यहाँ से जाएंगे, ये है आपका भोपालपट्टनम, ठीक है, जो यहाँ पे किनारे में है। भोपालपट्टनम के आगे भैरमगढ़, NH 63 में जाएंगे तो भोपालपट्टनम, यहाँ पे आपको बीजापुर मिलेगा, जो कि बीजापुर जिला का जिला मुख्यालय है। बीजापुर के आगे आपको मिलेगा भैरमगढ़, भैरमगढ़ से आगे जाएंगे तो आपको मिलेगा गीदम, ठीक है, जो नक्सलवाद का शुरुआत हुआ था जहां से। उसके बाद जाएंगे जगदलपुर, ये जगदलपुर को चौराहों का शहर कहा जाता है, ठीक है। जगदलपुर को क्या कहा जाएगा, चौराहों का शहर, ठीक है। तो ऐसे करके निकल जाए। ये माकड़ी जो है, माकड़ी से नारंगी नदी का क्या होता है, उद्गम होता है। माकड़ी से क्या होगा, नारंगी नदी का उद्गम। तो नारंगी नदी का उद्गम स्थल है आपका माकड़ी, ठीक है, नारंगी नदी का उद्गम स्थल। तो इस तरीके से इसका जो प्रमुख शहर है, है ना, उसको हम लोग कवर कर लिए हैं। तो इसको आपको याद रखना है। छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग में 7 जिले होंगे, ठीक है। इस 7 जिले में आपको नेशनल पार्क याद क्या बोलते हैं आपको, नेशनल हाईवे, नेशनल हाईवे आपको क्या करना है, याद रखना है। नेशनल हाईवे आपको कोंटा से होते हुए, बस्तर होते हुए, कोंडागांव होते हुए, कांकेर से निकल जाएगा, धमतरी होते हुए, उधर आगे जो है कवर्धा के चिल्फी तक जाती है। इधर आपका स्टेट हाईवे कोंटा से निकल करके इधर जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो बस्तर संभाग के हैं सभी शहर और लगभग लगभग सब पार्ट हमने क्या कर दिए हैं, कवर करा दिए हैं, ठीक है। इसमें एक चीज और याद रखना है, बस्तर में है कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। यहाँ पे जो बस्तर होगा, बस्तर में क्या मिलेगा, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, इसको भी याद रखना है। तो इस तरीके से ये जो है बस्तर संभाग जो है आपका कवर होता है, ठीक है। तो आशा है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन की जो घंटी है उसको जरूर दबाएं, ठीक है। तो मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you.